यस सरकार नमस्कार, माहौल जबरदस्त शानदार। सरकार आइए, रिटर्न्स अंडर GST हम पढ़ रहे थे सर, हमने कुछ बातें रिटर्न्स की ऑलरेडी पढ़ ली थी बेटा। आइए सर अब हम पढ़ते हैं क्या, remaining points of returns under GST. आइए सेक्शन नंबर 39 रिटर्न्स। सबसे पहली बात हमने ऑलरेडी बात करी थी ये टेबल पढ़ते वक्त क्या कि sir every registered person, sir इन लोगों को छोड़ दीजिए जिनके लिए स्पेशल रिटर्न दे रखे हैं, इनको छोड़ दीजिए, बाकी every registered person is required to file returns under GST in the form number GST three B, monthly base पे फाइल करना पड़ेगा twentieth of the next month तक बच्चा। पर जिन्होंने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखी उनको क्वार्टरली बेस पे रिटर्न फाइल करना है। और सर ध्यान देना बच्चों, अब उसका सिस्टम क्या है पूरा हम देख रहे हैं बच्चा, ध्यान देना। सबसे पहले बात सर, अगर आप रिटर्न फाइल कर रहे हो तो सबसे पहला मंथली रिटर्न फाइल करना है, जीएसटीआर थ्री बी फाइल करना है, twentieth of the next month is the due date बेटा। पर सर अगर आपका aggregate turnover in the preceding financial year, पिछले साल अगर आपका टर्नओवर 5 करोड़ या उससे कम था, तो करंट ईयर में आप चाहो तो क्यूआरएमपी स्कीम ले सकते हो, quarterly return monthly payment scheme ले सकते हो, जिसमें बोला है क्या आपको रिटर्न क्वार्टरली बेस पे फाइल करना पड़ेगा। अच्छा एक बात और सर, जो रिटर्न फाइल करने का ड्यू डेट होता है, जो रिटर्न फाइल करने का ड्यू डेट होता है वही पेमेंट ऑफ टैक्स का भी ड्यू डेट होता है बच्चा। तो सर जैसे ही रिटर्न को गवर्नमेंट ने बोला क्या हम क्वार्टरली फाइल कर, अलाउ करेंगे, पर गवर्नमेंट ने सोचा क्या अगर इनका रिटर्न क्वार्टरली फाइल करना अलाउ कर दिया तो अपना रेवेन्यू भी 3 महीने शिफ्ट हो जाएगा सर। हाँ है ना सर? I repeat sir, जो रिटर्न फाइल करने का ड्यू डेट होता है वही पेमेंट ऑफ टैक्स का भी ड्यू डेट होता है सर। तो जब लोगों ने गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट किया था कि हमारे लिए सर क्वार्टरली रिटर्न कर दीजिए, तो गवर्नमेंट बोला रिटर्न क्वार्टरली कर देंगे पर हमारा पेमेंट मंथली होना चाहिए। तो गवर्नमेंट को और जनता ने मिलके एक सॉल्यूशन निकाला और बोला क्या ठीक है quarterly return monthly payment scheme लेके आइए, और वहां क्यूआरएमपी स्कीम लॉन्च हुई। और जहां पे क्यूआरएमपी स्कीम है वहां असेसी ने अगर क्यूआरएमपी स्कीम ली है, ऑप्शनल है बेटा, लेना तो ले वरना मस्त रहे, वरना मंथली रिटर्न फाइल करो, मंथली टैक्स पे करो, मस्त रहो बेटा, क्लियर। पर अगर आपने क्यूआरएमपी स्कीम ली, अगर आपका प्रीसीडिंग ईयर में टर्नओवर 5 करोड़ या उससे कम था तो आप एलिजिबल हो। आपने अगर स्कीम ली तो आपको रिटर्न क्वार्टरली फाइल करना है, पर at the same time you need to pay the payment on monthly basis. आपको पेमेंट ऑफ टैक्स मंथली करना पड़ेगा, क्लियर। और करंट ईयर में जब आपका टर्नओवर 5 करोड़ क्रॉस हो जाएगा तब आप सर क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर निकलेंगे, पर बाहर इमीडिएटली नहीं निकलना है, आप अगले क्वार्टर से क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर हो जाएंगे बच्चा, क्लियर। मतलब अगर आपको कभी भी क्यूआरएमपी स्कीम में आना है तो ऐसा भी जरूरी नहीं कि फाइनेंशियल बिगनिंग पे ही आना है, आप फाइनेंशियल के बीच में भी क्यूआरएमपी स्कीम में आ सकते हो अगर आपका प्रीवियस ईयर में टर्नओवर 5 करोड़ या उससे कम था तो।
और अगर आप क्यूआरएमपी स्कीम में हो, अब आप क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर निकल रहे हो तो भी नेक्स्ट क्वार्टर से आप क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर निकल सकते हो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि QRMP scheme is a facility which is given to the assessee कि रिटर्न क्वार्टरली फाइल करे, पेमेंट मंथली करे आप। क्लियर? तो सर ऐसे केस में आप सर क्यूआरएमपी स्कीम ले रहे हो। अब सर ध्यान देना बच्चा, अगर क्यूआरएमपी स्कीम आपने ली है तो पेमेंट आपको मंथली करना पड़ेगा। अब सर ये पूरी स्कीम क्या कहती है वो समझना बच्चों। देखिए पहले तो मैंने आपको बताया, अच्छा ये पॉइंट नंबर टू नहीं, पॉइंट नंबर वो टाइपिंग एरर हुआ बेटा, पॉइंट नंबर वन है बेटा, ठीक है। चलिए सर इसको टू कर देना, थ्री कर देना, एक ही बात है sir. Okay sir, due date of payment of tax क्या होती है? जो due date of filing of return होती है बेटा। अच्छा पर ध्यान रखना कि जिसने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखा है वहां पे भले रिटर्न क्वार्टरली फाइल करना है पर पेमेंट मंथली करना पड़ेगा। अच्छा कंपोजिशन स्कीम वाले एक्सेप्शन अगेन, उनको रिटर्न उनको रिटर्न ईयर एंड के बाद एक ही फाइल करना है, GST, जीएसटीआर फोर है ना, पर सर इनको क्वार्टरली टैक्स पे करना पड़ता है through form number GST CMP zero eight बेटा, हाँ है ना भाई, clear done. Sir same way NRTP और सीटीपी, इनका रिटर्न भले ही मंथली बेस पे होता है पर इनको पेमेंट एडवांस में करना पड़ता है एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी का बच्चा। तो these are some exception जहां पे due date of filing return आपका due date of making payment नहीं होता है बच्चा। सर आइए क्यूआरएमपी स्कीम को हम पढ़ते हैं डिटेल में बेटा। सबसे पहली बात सर ध्यान देना, बड़ा इजी स्कीम है, बड़ा अच्छा स्कीम है, आपको मजा आएगा समझने में एंड एक ही फ्लो में समझ में आएगा बेटा, मजा आ जाएगा सर आपको। सर क्यूआरएमपी स्कीम, अरे क्या बच्चा क्यूआरएमपी स्कीम बोलता है क्या, आपको ये ऑप्शन है कि ये क्यूआरएमपी स्कीम अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हो। अगर आपका प्रीवियस ईयर का टर्नओवर फाइव करोड़ या उससे कम था तो आप ये क्यूआरएमपी स्कीम ले सकते हो। अब अगर आपको क्यूआरएमपी स्कीम में आना है तो रिटर्न आपको क्वार्टरली फाइल करना है बेटा, क्लियर। अब आना है तो आपको डिपार्टमेंट को ऑनलाइन GST पोर्टल पे इंटीमेशन देना पड़ेगा कि मैं क्यूआरएमपी स्कीम में आ रहा हूं। अब मान लो सर फर्स्ट क्वार्टर था क्या, अप्रैल मई जून, इसमें आप नॉर्मल स्कीम में थे, क्यूआरएमपी स्कीम में नहीं आ रहे हो बेटा, चलेगा सर। पर आपको मान लो सेकेंड क्वार्टर से क्यूआरएमपी स्कीम में आना है, आप आ सकते हो। पर अगर आपको सेकेंड क्वार्टर से जो जुलाई अगस्त सितंबर वाला क्वार्टर है उसके लिए अगर आपको क्यूआरएमपी स्कीम में आना है तो डिपार्टमेंट को इंटीमेशन कब देना पड़ेगा? तो सर उसके लिए बोला क्या, जो प्रीवियस क्वार्टर था, प्रीवियस क्वार्टर मतलब अप्रैल मई जून वाला बेटा, उसका सेकंड मंथ मतलब मई, उसकी फर्स्ट डे मतलब एक मई बेटा। सर फर्स्ट मई से लेकर सर ये जो जिस क्वार्टर से आपको क्यूआरएमपी स्कीम में आना है वो क्वार्टर का जो फर्स्ट मंथ है जुलाई, उसकी लास्ट डेट मतलब थर्टी फर्स्ट जुलाई।
क्लियर? तो सर अगर आपको जुलाई अगस्त सितंबर मंथ के क्वार्टर के लिए क्यूआरएमपी स्कीम आना है तो, आना है तो इससे पहले वाला जो क्वार्टर था उसकी सेकंड मंथ की फर्स्ट डे, जैसे एग्जांपल में फर्स्ट मई से लेकर जो क्वार्टर में आपको क्यूआरएमपी स्कीम आना है उस क्वार्टर का फर्स्ट मंथ का लास्ट डेट, उससे पहले पहले आपको क्यूआरएमपी स्कीम में अगर आना तो ऑप्ट करना पड़ेगा ऑप्शन, उसके बाद आप ऑप्शन ऑप्ट नहीं कर पाएंगे। उसके बाद अगर ऑप्ट करना तो नेक्स्ट क्वार्टर के लिए ऑप्ट करेंगे बेटा। जैसे थ-, जैसे थर्टी फर्स्ट जुलाई निकल गया तो अब ऐसे केस में जुलाई अगस्त सितंबर क्वार्टर के लिए आप क्यूआरएमपी स्कीम में नहीं आ पाएंगे। अब ऐसे केस में जुलाई महीना निकल गया तो जुलाई का मंथली आपको जीएसटी वन फाइल करना पड़ेगा, थ्री बी मंथली फाइल करना पड़ेगा बच्चा। अगस्त सितंबर के लिए भी आपको मंथली थ्री बी फाइल करना पड़ेगा, मंथली जीएसटी वन फाइल करना पड़ेगा आपको बेटा। पर जुलाई मंथ निकल गया तो एक अगस्त से आप अप्लाई कर सकते हो कि मेरे को अगले क्वार्टर से क्यूआरएमपी स्कीम आना है, और वो कब तक सर? अगला क्वार्टर कौन सा होगा बेटा? अक्टूबर नवंबर दिसंबर। तो एक अगस्त से लेकर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के बीच में आप कभी भी अप्लाई कर देना कि मेरे को अक्टूबर नवंबर दिसंबर क्वार्टर से क्यूआरएमपी स्कीम में आना है। सेम वे अगर आपको एग्जिट करना है फ्रॉम, फ्रॉम क्यूआरएमपी स्कीम तो भी सेम टाइम लिमिट है बेटा। अगर आपको मान लो एग्जिट करना है क्यूआरएमपी स्कीम से, या मान लो किसी पर्टिकुलर क्वार्टर के बीच में आपका टर्नओवर पांच करोड़ क्रॉस हो गया बच्चा, अगर आपका करंट फाइनेंशियल में किसी पर्टिकुलर क्वार्टर में जब आपने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखा है आपका टर्नओवर एक्सीडिंग फाइव करोड़ हो गया, तो आप उस क्वार्टर का तो आप क्यूआरएमपी स्कीम के मजे लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, पर अगले क्वार्टर से आप क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर हो जाएंगे बच्चा। क्लियर? और अगर आपको कभी वॉलंटरी भी क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर निकलना है तो आप निकल सकते हो, बट अगेन आपको इंटीमेशन देना पड़ेगा डिपार्टमेंट को, कब से कब तक बच्चा? वही भाई, जैसे आपको जनवरी फरवरी मार्च इस क्वार्टर से क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर निकलना है बेटा, मतलब एक जनवरी से आपको क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर निकलना है बेटा, तो जनवरी महीना खत्म होने से पहले पहले आपको इंटीमेशन देना पड़ेगा सर। जनवरी महीना खत्म होने से पहले मतलब थर्टी फर्स्ट जनवरी। और सर इंटीमेशन कब से देना चालू कर सकते हो बेटा आप? आप चाहे तो इससे पिछले वाला क्वार्टर बेटा जो अक्टूबर नवंबर दिसंबर था उसमें first October, first month of October जान दो बेटा, सेकंड मंथ कौन सा बेटा? नवंबर। तो फर्स्ट नवंबर से लेकर इकतीस जनवरी के बीच में आप कभी भी अप्लाई कर देना कि मेरे को जनवरी से, एक जनवरी से मेरे को क्यूआरएमपी स्कीम नहीं चाहिए और मैं नॉर्मल मंथली स्कीम आना चाहता हूं, आप आ सकते हो, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। क्लियर? पर मिड ऑफ द क्वार्टर में आप क्यूआरएमपी स्कीम में ना तो आप आएंगे, ना mid of the scheme, mid of the quarter में आप क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर निकल पाएंगे बेटा। भले आपका टर्नओवर पांच करोड़ रुपए क्रॉस हो गया तो भी आप नेक्स्ट क्वार्टर से ही क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर होंगे बेटा। जैसे कंपोजिशन स्कीम था ना बेटा, कंपोजिशन स्कीम, कंपोजिशन स्कीम में क्या था, वन पॉइंट फाइव करोड़ का टर्नओवर है आपका, तब तक आप कंपोजिशन में रह सकते हो। जैसे ही टर्नओवर क्रॉस हुआ अगले दिन से कंपोजिशन से बाहर। ऐसा यहाँ पे नहीं बेटा, क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट को टैक्स का लॉस नहीं हो रहा है, आप बस क्वार्टरली रिटर्न फाइल कर रहे हो। इसलिए गवर्नमेंट बोला कि अगले क्वार्टर से आप क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर होंगे, मिड ऑफ द क्वार्टर में आप क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर नहीं हो सकते बच्चा। हाँ है ना भाई, क्लियर? अच्छा, आपने एक बार क्यूआरएमपी स्कीम ले लिया तो हर क्वार्टर आपको वापस से ये स्कीम लेने की जरूरत नहीं है, मतलब बाय डिफॉल्ट आप क्यूआरएमपी स्कीम में ही रहेंगे जब तक कि आप क्यूआरएमपी से बाहर नहीं होते हो बच्चा। क्लियर? डन। सरकार ये ऑप्टिंग आउट वाला मैंने आपको बता दिया बच्चा पॉइंट अभी कि अगर आपको क्यूआरएमपी स्कीम से बाहर निकलना है तो वही सेम टाइम पीरियड जो मैंने यहाँ बताया बेटा वही है बेटा। ओके, अब सर सुनना बच्चों ध्यान से, अब क्यूआरएमपी स्कीम जो है बेटा, सर अब आपको स्कीम लेना है पर आपने किसी पर्टिकुलर मंथ में ही रजिस्ट्रेशन कराया बेटा, तो सर अगर कोई पर्सन नया रजिस्ट्रेशन कराता है ड्यूरिंग एनी क्वार्टर, या कोई रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड पर्सन जो कंपोजिशन स्कीम से बाहर होकर नॉर्मल स्कीम में आ रहा है सर, अब ऐसे केस में सर अगर आपको क्यूआरएमपी स्कीम लेनी है तो यहां क्या बोला है, all persons who have obtained registration during the quarter or the registered persons who are opting out of composition scheme during any quarter shall be able to opt for scheme for the quarter for which opting facility is available on the date of exercise in the option. मतलब सर ध्यान देना बेटा, जिस दिन आप कंपोजिशन से बाहर हो रहे हो रेगुलर स्कीम में आ रहे हो, रेगुलर स्कीम में आ गए तो मतलब आपको मंथली थ्री बी फाइल करना पड़ेगा, मंथली जीएसटी वन फाइल करना पड़ेगा, या आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया नॉर्मल स्कीम में, कंपोजिशन स्कीम नहीं लिया तो मंथली टैक्स पे करना पड़ेगा, मंथली रिटर्न फाइल करना पड़ेगा, मंथली जीएसटी वन फाइल करना पड़ेगा बेटा आपको। तो क्या फर्स्ट मंथ से ही क्यूआरएमपी स्कीम में आ सकते हो क्या? तो इसलिए गवर्नमेंट ने बोला क्या अगर आपको जिस क्वार्टर से क्यूआरएमपी स्कीम आना है सर उस क्वार्टर का थर्टी फर्स्ट डे अब तक नहीं निकला बेटा, मतलब जुलाई अगस्त सितंबर क्वार्टर में आपने रजिस्ट्रेशन कराया। अब सर मान लो पंद्रह जुलाई को आपने रजिस्ट्रेशन कराया बेटा, तो थर्टी फर्स्ट जुलाई अब तक नहीं निकला है, तो सर थर्टी फर्स्ट जुलाई उससे पहले पहले इंटीमेशन देना कि मेरे को जुलाई अगस्त सितंबर महीने से जुलाई अगस्त सितंबर क्वार्टर से क्यूआरएमपी स्कीम आना, तो आप आ सकते हो बेटा। पर अगर थर्टी फर्स्ट जुलाई निकल गया और मान लो आपने रजिस्ट्रेशन कराया कब, पंद्रह अगस्त को बेटा, अब फिफ्टींथ अगस्त को अगर आपने रजिस्ट्रेशन कराया या फिफ्टींथ अगस्त को आप कंपोजिशन से रेगुलर स्कीम में आए, तो अब जो जुलाई अगस्त सितंबर क्वार्टर है उसमें आप क्यूआरएमपी स्कीम नहीं ले सकते, क्योंकि जुलाई अगस्त सितंबर का क्यूआरएमपी स्कीम लेने का टाइम लिमिट निकल गया, थर्टी फर्स्ट जुलाई उससे पहले पहले ऑप्ट करना था बेटा आपको। तो वैसे केस में कोई चिंता वाली बात नहीं है, पंद्रह अगस्त को आपने रजिस्ट्रेशन कराया तो अगस्त और सितंबर महीने का आप मंथली रिटर्न फाइल कर देना, मंथली थ्री बी फाइल कर देना, मंथली जीएसटी वन फाइल कर देना बेटा। और अगर आपने अगला क्वार्टर से क्यूआरएमपी स्कीम में आना है, मतलब अक्टूबर नवंबर दिसंबर क्वार्टर से आपको क्यूआरएमपी स्कीम आना है, तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर या उससे पहले पहले अप्लाई कर देना कि मेरे को क्यूआरएमपी स्कीम चाहिए अक्टूबर से। क्लियर? तो पंद्रह अगस्त को रजिस्ट्रेशन कराया या पंद्रह अगस्त को आप कंपोजिशन से रेगुलर स्कीम में आए, एंड now अगर आप पे मंथली रिटर्न फाइल करने की लायबिलिटी आ गई है तो मंथली रिटर्न फाइल करना पड़ेगा, अगस्त सितंबर का मंथली रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। हाँ, एक अक्टूबर से आप क्यूआरएमपी स्कीम में आ पाएंगे बेटा, क्योंकि अगस्त सितंबर महीने का क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट करने का टाइम लिमिट था क्या, थर्टी फर्स्ट जुलाई जो निकल गया था बेटा आपका। क्लियर? डन। सर अब आ रहा है क्या, अगर आपको क्यूआरएमपी स्कीम लेना तो आप GSTN वाइज चूज कर सकते हो बेटा। मतलब मेरी दस ब्रांच है, दस का मैंने सबका अलग अलग रजिस्ट्रेशन ले रखा है, तो किसी में मैं क्यूआरएमपी स्कीम लूं किसी में नहीं लूं चलेगा। क्लियर? कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ है ना भाई? यस। मतलब सेम पैन नंबर में मल्टीपल रजिस्ट्रेशन नंबर है तो कुछ पे मैंने क्यूआरएमपी स्कीम लिया, कुछ पे नहीं लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बेटा। कंपोजिशन स्कीम वाला नहीं है कि एक भी कंपोजिशन से बाहर तो सब बाहर, ऐसा नहीं है बेटा। ये तो क्या है, रिटर्न फाइल करने का क्वार्टरली सिस्टम है बेटा, नथिंग एल्स। गवर्नमेंट को कोई रेवेन्यू लॉस नहीं है इसके अंदर, इसलिए आइए अब मैंने अगर क्यूआरएमपी स्कीम लिया तो सर मेरे को जीएसटीआर वन भी क्वार्टरली फाइल करना पड़ेगा, थ्री भी तो क्वार्टरली है ही है, जीएसटीआर वन भी क्वार्टरली फाइल करना है। तो sir first two month of the quarter के लिए इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी दे रखी है, वो मैंने कल डिस्कशन किया भी था आपसे, पर एक बार वापस से बात कर लेता हूं बच्चा। इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी क्या होती है वो यहां दे रखी है बेटा, हाँ है ना मालिक? सर सुनना बात को ध्यान से, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी क्या होता है, अगर असेसी ने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखा है मेरे मालिक, quarterly return monthly payment scheme ले रखा है असेसी ने, तो रिटर्न मतलब थ्री बी तो क्वार्टरली फाइल करेगा ही करेगा, उसको जीएसटीआर वन भी क्वार्टरली फाइल करना है। पर अगर मान लो मैं जीएसटीआर वन क्वार्टरली फाइल करता हूं तो मेरे कस्टमर के जीएसटीआर टू बी में भी क्रेडिट क्वार्टरली पहुंचेगी बेटा। जैसे जनवरी फरवरी मार्च वाला क्वार्टर था बच्चा, मैंने दस जनवरी को आपको सप्लाई किया, अब मैं अपना जीएसटीआर वन कब फाइल करूंगा सर, मार्च खत्म होने के बाद, तो आपके मार्च के टू बी के अंदर वो क्रेडिट रिफ्लेक्ट करेगी बच्चा। आपने परचेज कब किया बेटा, जनवरी में, तो सर आपके पास आपने मुझे पेमेंट कर दिया जनवरी में और आपको क्रेडिट कब मिल रहा है बेटा, मार्च में। कहां का इंसाफ यार ये? तो सर इसलिए सर गवर्नमेंट ने इन सप्लायर को जिन्होंने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखा उनको ऑप्शन दिया कि आप चाहे तो first two month of the quarter के लिए जो आपने बी टू बी सप्लाई किया है उन इनवॉइसेस को आप पंच कर सकते हो using the invoice furnishing facility sir for first two month of the quarter. मतलब जनवरी महीने का सर मैंने जितना भी बी टू बी सप्लाई किया होगा उसकी value should be up to rupees fifty lakh बेटा। तो पचास लाख रुपए तक के बी टू बी वाले supply in a particular month मैं फर्निश कर सकता हूं थ्रू इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। तो मतलब जनवरी महीने का तेरह फरवरी या उससे पहले पहले मेरे को इनवॉइसेस फर्निश करने पड़ेंगे बी टू बी सप्लाई वाले up to the value of rupees fifty lakh बेटा। सब मिला के पचास लाख से ऊपर की बिल फर्निश नहीं कर सकता in a particular month using invoice furnishing facility बेटा। अब पचास लाख तक की मेरी टोटल सप्लाई थी बेटा बी टू बी वाली, उसका मैं इनवॉइस पंच कर दूंगा using the invoice furnishing facility in the January बेटा। तेरह फरवरी उससे पहले पहले, उससे लेट हो गया तो अब अगले महीने फर्निश करना अब जनवरी का ना हो पाएगा बेटा। अब फरवरी महीने का इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी तेरह मार्च उससे पहले पहले मैं इनवॉइस फर्निश कर सकता हूं बेटा बी टू बी सप्लाई वाले, और रेसिपिएंट के जीएसटी टू बी के अंदर क्रेडिट सेम मंथ में पहुंच जाएगी अगर मैंने रेस्पेक्टिव मंथ में ही invoicing furnish invoice furnishing facility use करके इनवॉइस फर्निश कर दिए तो। क्लियर। फिर जब थर्ड मंथ खत्म होगा तब तो क्वार्टर वैसे भी खत्म हो गया बच्चा, तो मैं अपना जीएसटीआर वन फाइल कर दूंगा तेरह तारीख उससे पहले पहले बेटा। पर जब मैं जीएसटीआर वन फाइल करूंगा उसमें जो इनवॉइस मैं ऑलरेडी फर्निश कर चुका हूं थ्रू इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी उसको वापस से रीफर्निश करने की जरूरत नहीं, वो ऑटोमेटिक जीएसटीआर वन में आ जाएंगे। रिमेनिंग इनवॉइस ही मेरे को फर्निश करने पड़ेंगे बेटा। प्लस बी टू सी वाले सप्लाई जितने भी थे वो सब मेरे को जीएसटीआर वन में फर्निश करने पड़ेंगे बेटा।
क्लियर? समझे मेरी बात? डन। तो सरकार बी टू सी सप्लाई वाले कंसोलिडेटेड, कंसोलिडेटेड डेटा मेरे को फर्निश करना पड़ता है इन जीएसटीआर 1 बेटा, और बी टू बी सप्लाई जितनी भी बची हुई बेटा पूरे क्वार्टर की वो सब मैं फर्निश कर दूँगा थ्रू जीएसटीआर 1। क्लियर? जो इनवॉइस ऑलरेडी मैं फर्निश कर चुका हूँ थ्रू जीएसटीआर, जो थ्रू इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी, उसको वापस से रिफर्निश, रिफर्निश करने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटीज में, अच्छा इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी ऑप्शनल है, तेरे को first 2 month of the quarter में इनवॉइस फर्निश नहीं करना, मत कर, तेरी चॉइस है बेटा, तुम्हारे कस्टमर को क्रेडिट नहीं मिलेगी उस महीने में बेटा, ठीक है, हमें कोई जबरदस्ती नहीं है सर। फिर कौन सी डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाईज आपको फर्निश करनी पड़ती है using the invoice furnishing facility? First, invoice wise details of interstate and intrastate supplies made to registered persons. Registered person को जो आपने सप्लाई किया है बी टू बी सप्लाई, भले इंट्रा हो इंटर हो, सारे बिल पंच करने पड़ेंगे अगर रेसिपिएंट को क्रेडिट भेजना है आपको तो बेटा। अच्छा, उसमें से कुछ फर्निश करना चाहे कुछ फर्निश कर दो, बाकी इनवॉइस जीएसटीआर 1 में फर्निश कर देना, हमें क्या दिक्कत है। Second, debit note and credit note if any issued during the month for such invoices issued previously. बेटा जो बिल आपने पहले इशू कर दिए थे उसके रेस्पेक्ट में अगर आपने डेबिट नोट या क्रेडिट नोट अभी इशू किया है तो डेबिट नोट या क्रेडिट नोट भी आपको फर्निश करना पड़ेगा यूजिंग इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। अच्छा, ये सब ऑप्शनल है, नहीं फर्निश करना मत कर, डायरेक्ट जीएसटीआर 1 फाइल कर बेटा, ठीक है। कुछ फर्निश करना कुछ कर दे, बाकी जीएसटीआर 1 में फाइल कर देना, हमें कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? ये था आपका क्या, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। क्लियर? तो हमने क्वार्टरली रिटर्न, तो जीएसटीआर 3 भी क्वार्टरली फाइल करना है, जीएसटीआर 1 क्वार्टरली फाइल करना है और इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी पढ़ लिया। रेसिपिएंट के जीएसटीआर 2B में क्रेडिट चली जाएगी, 2B के बारे में बात हमने कल कर ली थी बेटा। अब quarterly return monthly payment scheme, QRMP, quarterly return monthly payment scheme, तो पेमेंट आपको मंथली करना पड़ेगा भाई। अब पेमेंट अगर मंथली करना है तो कैसे करना है, कितना करना है बच्चों, क्योंकि मैं अपना जीएसटीआर 3B तो फाइल करूँगा क्वार्टर एंड होने के बाद, कुछ स्टेट में twenty second is the due date, कुछ स्टेट में twenty fourth is the due date बेटा। पर पेमेंट जो मंथली करना है वो कैसे करना है, कितना करना है, कैसे कैलकुलेट करना है, उसके लिए यहाँ बात करिए बच्चा। यहाँ बोला है क्या, चिंता मत कर मंगल, जनवरी महीने का लायबिलिटी 25 फरवरी या उससे पहले पहले पे करना पड़ेगा sir, through form number GST PMT zero six. फरवरी महीने का 25 मार्च या उससे पहले पहले, और मार्च महीना जब खत्म होगा उसके बाद तो आपको रिटर्न फाइल करना ही पड़ेगा ट्वेंटी सेकंड कुछ स्टेट में, कुछ स्टेट में twenty fourth is due date बेटा। ये एग्जांपल दिया मैंने जनवरी फरवरी मार्च क्वार्टर लेके बेटा। अब सर कितना पेमेंट करना है, ड्यू डेट तो बता दी 25 तारीख से ड्यू डेट बेटा, first 2 month of the quarter के लिए बेटा। कितना पे करना है, दो ऑप्शन दिए, एक दिया फिक्स सम मेथड और एक दिया सेल्फ असेसमेंट मेथड। अगर मैं सेल्फ असेसमेंट मेथड की बात करूं तो यहां बोल दिया क्या, आप पूरे महीने में, जनवरी महीने की बात करो बेटा, मैं आपने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखा है तो जनवरी महीने में आपने एक्चुअली सप्लाई कितना किया उसकी लायबिलिटी निकालना, आपका इनवर्ड सप्लाई कितना है उस पर टू बी के बेस पे क्रेडिट कितना मिल रहा है वो देखना बेटा, और एक्चुअल जो लायबिलिटी पेबल है वो पे कर दो, हमें क्या दिक्कत है बच्चा। पर अगर आपको इतनी कैलकुलेशन नहीं करनी है तो आप फिक्स सम मेथड में भी जा सकते हो। और फिक्स्ड सम मेथड बोलता है क्या कि पिछले क्वार्टर में जो आपने टैक्स पे किया था थ्रू कैश लेजर उसको डिवाइड बाय थ्री मंथ कर दो, तो वन थर्ड कितना होता है थर्टी थ्री परसेंट, तो एवरेज कर दो थर्टी फाइव परसेंट बच्चा। तो पिछले क्वार्टर में जो आपने टैक्स पे किया था थ्रू कैश लेजर उसका थर्टी फाइव परसेंट टैक्स पे कर देना in the first month, second month में भी थर्टी फाइव परसेंट पे कर देना। अब फिर थर्ड मंथ जब खत्म होगा तब एक्चुअल आपका थ्री बी फाइल करोगे, उसमें एक्चुअल लायबिलिटी आएगी, बची हुई लायबिलिटी उसके थ्रू पे कर देना बेटा। क्लियर? आई रिपीट, पिछले क्वार्टर का, जैसे आपका पिछले क्वार्टर में आपने टैक्स पे किया था इन कैश कितना, C GST, S GST, I GST और सेस सौ, सौ, पांच सौ और पचास। क्लियर? तो सर अब आपका पिछले क्वार्टर था जनवरी से मार्च ट्वेंटी वन, अब आपने क्यूआरएमपी स्कीम ली बेटा और क्यूआरएमपी स्कीम आपकी चल रही है बच्चा। अब आपको अप्रैल महीने में कितना टैक्स पे करना है फिक्स मेथड के हिसाब से, अप्रैल महीने में पे करना है इसका थर्टी फाइव परसेंट, इसका थर्टी फाइव परसेंट, इसका थर्टी फाइव परसेंट और इसका थर्टी फाइव परसेंट। और जो अप्रैल में पे करना है वही मई में भी पे करना है, थर्टी फाइव परसेंट अप्रैल का, थर्टी फाइव परसेंट मई का। एंड सर बाद में जब थ्री बी फाइल करेंगे तब रिमेनिंग टैक्स आप पे कर देना बच्चा। क्लियर? डन। ये हो गया टेंटेटिव टैक्स पे करना फिक्स सम मेथड के बेस पे बेटा। तो गवर्नमेंट को इससे रेवेन्यू लॉस नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ बेटा गवर्नमेंट को रेवेन्यू लॉस? क्योंकि भले ही असेसी क्वार्टरली रिटर्न फाइल कर रहा है पर गवर्नमेंट को रेवेन्यू मंथली बेस पे मिल रहा है बेटा। हाँ, ये थर्टी फाइव परसेंट एक एस्टिमेशन बेस पे बेटा। क्लियर? अच्छा, अब मान लो मैं तो पहला ही क्वार्टर मेरा क्यूआरएमपी स्कीम का, इससे पहले वाले क्वार्टर में तो मैं रेगुलर स्कीम में था, तो कोई बात नहीं सर। मंथली आपने पे, टैक्स पे किया होगा बेटा, तो ये क्वार्टर से पहले वाला जो मंथ था, जैसे मार्च में मैं, मैं नॉर्मल स्कीम में था, कोई क्यूआरएमपी स्कीम नहीं था, तो मार्च में तूने टैक्स कितना पे किया था इन कैश, उतना उतना टैक्स तू पे कर देना अप्रैल और मई महीने में। सर वो हो जाएगा क्या फिक्स सम मेथड आपका बेटा, क्योंकि मार्च भी एक महीना था, अप्रैल भी एक महीना है, मई भी एक महीना है बेटा। तो महीने में कितनी लायबिलिटी थी आपकी, जो प्रीवियस मंथ में आपने टैक्स पे किया उतना ही ले लो बेटा अभी। क्लियर? क्वार्टरली अगर था आपका पिछला क्वार्टर, तो उस क्वार्टर में थर्टी जो टैक्स पे किया थ्रू कैश उसका थर्टी फाइव परसेंट टैक्स पे कर दो। हाँ है ना भाई, डन। ये था फिक्स मेथड और सेल्फ असेसमेंट की बात मैं कर चुका हूं। अब सुनो, दोनों मेथड में से जो ऑप्शन आपको ऑप्ट करना आप ऑप्ट करिए, हमें कोई दिक्कत नहीं है, जो बेनिफिशियल आपके लिए वो ऑप्ट करिए। इनफैक्ट First two month of the quarter में एक महीने में आपने फिक्स मेथड ऑप्ट किया, दूसरे में आपने सेल्फ असेस मेथड ऑप्ट किया, आपकी चॉइस है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, जो भी आप टैक्स पे करेंगे वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में डिपॉजिट हो जाएगा अमाउंट, पर उससे आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से आपको पता है रिफंड ले सकते हो बेटा कभी भी, पर जो अमाउंट आपने ये क्यूआरएमपी स्कीम की वजह से पे किया है सर, उसका आप कभी भी रिफंड नहीं ले पाएंगे जब तक कि आप अपना रिफंड, जब तक कि आप अपना रिटर्न फाइल नहीं करते इन थ्री बी बेटा। क्लियर? अच्छा, अब मान लो आपके electronic cash ledger as well as electronic credit ledger में जो बैलेंस है वो ऑलरेडी सफिशिएंट इतना बैलेंस है कि आपको अभी पे नहीं करोगे तो भी चल जाएगा, तो ऐसे केस में कोई पेमेंट नहीं करोगे तो भी चल जाएगा, ये भी यहां लिखा है बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर कि ऑलरेडी जो आपके पास electronic credit ledger as well as cash ledger में जो बैलेंस था वो sufficient to pay your liability, तो ऐसे केस में no need to pay any additional amount of payment in the first two month of the quarter बेटा। क्लियर? डन सर। सरकार अब आइए कहा सर ये हो गया क्या मंथली पेमेंट बेटा। अब आ रहा है क्या quarterly filing of GST three B बेटा। भाई आपने क्यूआरएमपी स्कीम ली तो आपको रिटर्न कब फाइल करना है, क्वार्टरली बेस पे फाइल करना है। कब तक फाइल करना है, कुछ स्टेट में ट्वेंटी सेकंड ड्यू डेट है, कुछ स्टेट में ट्वेंटी फोर्थ ड्यू डेट है बेटा। हाँ है ना भाई। अच्छा थ्री बी जब फाइल करेंगे तब पूरे क्वार्टर का जो लाइबिलिटी था वो, पूरे क्वार्टर का जो आपके पास आईटीसी था वो, फिर देखना कितना टैक्स पेबल आता है। आपने जो ऑलरेडी टैक्स पे कर दिया वो कैश लेजर में ऑलरेडी आपके पास है बच्चा, क्रेडिट लेजर में कितना बैलेंस है, उन सबको मद्देनजर रखते हुए रिटर्न फाइल करेंगे, टैक्स पे करेंगे बेटा। भारत माता की जय। अब एप्लीकेबिलिटी ऑफ इंटरेस्ट, अगर किसी असेसी ने फिक्स सम मेथड लिया था और फिक्स सम मेथड के हिसाब से जो उसका लायबिलिटी था वो उसने ड्यू डेट तक पे कर दिया था बेटा, तो कोई इंटरेस्ट की बात नहीं आएगी बेटा। जैसे इस एग्जांपल में आपका लायबिलिटी था कितना बेटा, जैसे रेस्पेक्टिव हेड वाइज इतना इतना रेस्पेक्टिव आपका लायबिलिटी था बेटा, ये आपने ड्यू डेट से पहले पहले, ड्यू डेट क्या थी बेटा, अप्रैल महीने की ड्यू डेट थी क्या, पच्चीस मई, या उससे पहले पहले पे कर दिया। अब बाद में जब एक्चुअली क्वार्टर खत्म हुआ तब पता पड़ा कि अप्रैल की लायबिलिटी तो बहुत ज्यादा थी और आपने फिक्स मेथड के हिसाब से कम पे किया, हम आपसे कोई इंटरेस्ट नहीं लेंगे क्योंकि गवर्नमेंट ने खुद ने फिक्स मेथड बनाया और हमने उसके हिसाब से पे कर दिया था साहब। हाँ, अगर आपने सेल्फ असेस मेथड लिया होता और सेल्फ असेस करके आपने जो टैक्स पे किया, फिर जब रिटर्न फाइल करो तो पता पड़ा नहीं नहीं टैक्स लायबिलिटी तो बहुत ज्यादा थी सर और आपने कम पे करी, तो ऐसे केस में जितना आपने लायबिलिटी कम पे किया उस पर क्या लग जाएगा बेटा, इंटरेस्ट लग जाएगा। पच्चीस तारीख ड्यू डेट थी तो छब्बीस तारीख से क्या लग जाएगा बच्चा, इंटरेस्ट। जब तक आप पे करोगे तब तक का इंटरेस्ट बेटा, eighteen percent per annum simple interest number of days के हिसाब से बच्चा। क्लियर? डन। हाँ एक बात और, अब भले आपने सेल्फ असेस मेथड लिया या आपने फिक्स मेथड लिया, जो भी मेथड आपने लिया उसकी ड्यू डेट थी क्या बेटा? First two month of the quarter के लिए ड्यू डेट क्या थी बेटा? 25 तारीख बेटा। अब अगर जैसे जनवरी महीने की ड्यू डेट क्या 25 फरवरी, अब आपने 25 फरवरी के बाद पे किया तो जितना पे किया लेट, जितना लेट पे किया उसका इंटरेस्ट आपको पे करना ही पड़ेगा बेटा। क्लियर? ठीक सर। आइए बच्चों, ये पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट की बात भी खत्म। जो मैंने आपको समझाया वो यहाँ पे इलस्ट्रेशन फॉर्म में भी दे रखा, दो इलस्ट्रेशन दे रखे सिंपल से बेटा। क्लियर? डन। आइए बच्चों, सर अब क्या है सर, ये रहा एप्लीकेबिलिटी ऑफ लेट फी। बेटा आपने क्यूआरएमपी स्कीम ली तो रिटर्न क्वार्टरली फाइल करना है, जीएसटीआर 1 क्वार्टरली फाइल करना है, वो अगर फाइल करने में लेट होते हो तो लेट फाइलिंग फी लगेगी बेटा। कितनी लगेगी हम आगे बात करेंगे बेटा। पर अगर आपने इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी यूज करके इनवॉइसेस फर्निश नहीं किए तो, तो वैसे भी ऑप्शनल था, कोई लेट फाइलिंग फी नहीं लगेगी। अच्छा, फिक्स सम मेथड के हिसाब से मंथली टैक्स पे करना था, उसमें लेट हो गए तो वो लेट पेमेंट ऑफ टैक्स के लिए इंटरेस्ट लगेगा, लेट फाइलिंग फी नहीं लगेगी बच्चा। हाँ, जीएसटीआर 1 लेट फाइल करोगे, जीएसटीआर 3 भी लेट फाइल करोगे तो लेट फाइलिंग फी लगेगी। कितनी लगेगी हम आगे बात करेंगे बच्चा। क्लियर? डन। इसी के साथ ये क्यूआरएमपी स्कीम पूरी खत्म होती है अब बेटा। आई थिंक अच्छे से समझ में आया, शिद्दत से समझ में आया और क्यूआरएमपी स्कीम पूरा आपके माइंड में फिट हो गया बेटा। क्लियर? और हाँ, अगर आपको क्यूआरएमपी स्कीम कभी भी रिवाइज करना हो या आपको मालूम लगता है कि मेरे को एक बार वापस से पढ़ना है तो सर इस लेक्चर को वापस से एक बार शुरू से देख लेना, तो आपका क्यूआरएमपी स्कीम वापस से पूरा रिवाइज हो जाएगा बच्चों। पर आई थिंक पूरा ग्रिप में आ गया बेटा क्यूआरएमपी स्कीम। क्लियर? आइए सर, अब मान लो आपसे रिटर्न फाइल करने में कोई गलती होगी बेटा, आपने थ्री बी फाइल किया और कोई, कोई गलती हो गई, या आपने कोई रिटर्न फाइल किया और आपसे गलती हो गई, तो उस मिस्टेक को आप रेक्टिफाई कर सकते हो। या आपसे जीएसटीआर 1 फाइल करने में कोई गलती हो गई, क्लियर, अगर आपसे गलती से कोई मिस्टेक हो गया तो ऐसे केस में मिस्टेक को रेक्टिफाई करने का ऑप्शन है। और बोल दिया क्या, चिंता मत कर मंगल सर, आप मिस्टेक को रेक्टिफाई कर सकते हो। देखो ध्यान रखना, जीएसटीआर 1 या कोई भी रिटर्न GST में रिवाइज नहीं होता है, GST में कोई भी रिटर्न रिवाइज नहीं होता, पर यस आप मिस्टेक को रेक्टिफाई कर सकते हो। मिस्टेक को रेक्टिफाई करना कब तक कर सकते हो बच्चों? सर जिस फाइनेंशियल ईयर से रिलेटेड वो जीएसटीआर 1 था या रिटर्न था, वो रिटर्न फाइल करने के बाद उस फाइनेंशियल में तो आप, आप रेक्टिफाई कर ही सकते हो। फाइनेंशियल खत्म होने के बाद भी थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier तक आप रिटर्न को या जीएसटीआर 1 को रेक्टिफाई कर सकते हो। सर मान लो जैसे जनवरी महीने में कोई गलती हो गई, जुलाई में समझ में आई, तो जुलाई महीने में आप प्रायर पीरियड के अमेंडमेंट कर सकते हो बेटा, प्रायर पीरियड आइटम में अमेंडमेंट करके रेक्टिफाई कर सकते हो मिस्टेक को। बाकी जनवरी महीने का रिटर्न रिवाइज नहीं हो पाएगा बेटा। पर हाँ सर, रेक्टिफिकेशन एक केस में नहीं कर पाओगे जिसका एक्सेप्शन दे रखा है। अगर डिपार्टमेंट ने आपकी चोरी पकड़ी थी ड्यूरिंग स्क्रूटनी, ऑडिट, इंस्पेक्शन या कोई एनफोर्समेंट एक्टिविटी जो टैक्स अथॉरिटी ने शुरू करी बेटा, तो उन्होंने चोरी पकड़ ली। अब आप क्या बोलते हो, हाँ गलती हो गई थी, अब मैं रेक्टिफाई कर देता हूँ मिस्टेक को। अरे भाई, अब रेक्टिफाई करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा अगर उन लोगों ने चोरी पकड़ी थी तो बेटा। क्लियर? डन। सरकार आइए निल जीएसटीआर वन और निल जीएसटीआर थ्री बी बेटा ध्यान देना बेटा, अगर किसी पर्टिकुलर टैक्स पीरियड में, अच्छा टैक्स पीरियड का मतलब क्या होता है, वो पीरियड जिसके लिए आपको रिटर्न फाइल करना होता है बेटा। अगर आपने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखा है तो quarter is the tax period, अगर आपने क्यूआरएमपी स्कीम नहीं ले रखा है तो month is the tax period बेटा। अब टैक्स पीरियड में मान लो किसी टैक्स पीरियड में कोई सप्लाई नहीं था तो क्या रिटर्न फाइल करना है? यस। अरे रिटर्न्स तो डिपार्टमेंट को बताना पड़ेगा ना कि इस क्वार्टर में या इस महीने मेरा कोई सप्लाई था ही नहीं, बताओगे कैसे? निल रिटर्न फाइल करके बेटा। तो ऐसे केस में अगर आपके रिटर्न में किसी भी कॉलम में कोई भी एंट्री नहीं है उसको बोलते हैं निल रिटर्न। पहली बात तो ये है, यह लिखा है बेटा, क्लियर। आपका जीएसटीआर थ्री बी हो, जीएसटीआर वन हो या सीएमपी जीरो एट कंपोजिशन स्कीम वालों को जो टैक्स पे करना पड़ता है ना क्वार्टरली, GST सीएमपी जीरो एट के थ्रू बेटा, उसको निल माना जाएगा कब? जब पूरे रिटर्न में किसी भी कॉलम में कोई भी एंट्री नहीं है तो बोलते हैं निल रिटर्न। और निल रिटर्न आपको फाइल करना कंपलसरी, नहीं तो लेट फाइलिंग फी लगेगी बेटा, क्लियर। और आप चाहे तो एक शॉर्ट एसएमएस के through, mobile registered mobile number से शॉर्ट एसएमएस के थ्रू भी निल रिटर्न सबमिट कर सकते हो, सो that आपको कंप्लायंस में टाइम नहीं लगे बेटा, क्लियर, डन। और मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा और ओटीपी बेस्ड वेरिफिकेशन होके, ओटीपी बेस्ड वेरिफिकेशन होके आपका निल रिटर्न फाइल हो जाएगा डायरेक्ट एसएमएस के थ्रू ही बेटा, क्लियर, डन। आइए सर, सेक्शन नंबर 39 सबसेक्शन 10 बोलता है क्या? A registered person shall not be allowed to furnish a return for a tax period if return for any of the preceding tax period is pending बेटा। मतलब मैं तुम्हें समझाता हूं बेटा, भाई दिसंबर का रिटर्न फाइल नहीं किया, क्या जनवरी का फाइल कर पाओगे? नहीं। तो जनवरी महीने का थ्री बी आप तभी फाइल कर पाएंगे जब दिसंबर महीने का आपने थ्री बी फाइल किया, प्लस जनवरी महीने का रिटर्न आप तभी फाइल कर पाएंगे जब जनवरी महीने का आपने जीएसटीआर वन फाइल कर दिया। मतलब जिस टैक्स पीरियड का आप रिटर्न फाइल कर रहे हो उससे पहले वाले टैक्स पीरियड का रिटर्न फाइल हो जाना चाहिए, प्लस करंट टैक्स पीरियड का जीएसटीआर वन फाइल हो जाना चाहिए बच्चा, तभी आप थ्री बी फाइल कर पाएंगे, वरना थ्री बी फाइल नहीं कर पाएंगे। आइए थर्टी नाइन इलेवन क्या बोलता है बच्चों, ये बोलता है क्या सर, रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट निकले हुए तीन साल हो गए, तो लेट जीएसटीआर वन फाइल कर सकते हो, लेट थ्री बी फाइल कर सकते हो, पर तीन साल निकल गए, अब थ्री बी या वन फाइल नहीं कर पाएंगे। कुल मिला के रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट से तीन साल निकल गए तो उसके बाद आपको अब रिटर्न फाइल करने नहीं देंगे, except where the government allows the same. अच्छा, सेम पर हमने पढ़ा था क्या टीसीएस वालों के लिए बेटा, electronic commerce operator GSTR eight file करना पड़ता है, सेम पॉइंट था वहां पे। जीएसटीआर वन में भी सेम पॉइंट पढ़ा हमने, जीएसटीआर थ्री बी में भी सेम पॉइंट है, और आगे एनुअल रिटर्न में भी सेम पॉइंट आएगा बेटा ये। अरे क्लियर, ओके सर, सुनना ध्यान से बेटा। अरे यहां तक समझ में आएगा बच्चों, क्लियर। ये हमने जीएसटीआर वन के बारे में सारी बात कर ली सर, जो हमने कल करी थी बेटा, और अभी हमने जीएसटीआर थ्री बी क्यूआरएमपी स्कीम के रिगार्डिंग सारी बातें कर ली, रिटर्न के बारे में सारी बातें हमने कर ली। अब कुछ केसेस में स्पेशल रिटर्न है, अब वो स्पेशल रिटर्न के बारे में क्या बोला है सर वो भी हम देख लेते हैं बेटा। एक मिनट, एक मिनट पॉज करना।
आइए मालिक स्पेशल रिटर्न्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात सर, कंपोजिशन स्कीम वाले लोग, सर जैसा हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है क्या, कंपोजिशन स्कीम में जितने भी लोग हैं वो एनुअल रिटर्न फाइल करेंगे इन फॉर्म नंबर जीएसटीआर 4 फाइनेंशियल खत्म होने के बाद थर्टीएथ अप्रैल या उससे पहले पहले बेटा। ओके, अब मान लो मैंने कंपोजिशन स्कीम ले रखी है, आपसे मैंने कोई गुड्स परचेज किया, सर्विसेज परचेज करी, तो आपको मैंने अपना GST नंबर दिया होगा बेटा, तो आपके लिए तो बी टू बी सप्लाई है। अब आप नॉर्मल रजिस्टर्ड पर्सन हो, आपने जो जब अपना जीएसटीआर 1 फाइल किया होगा तो वो मेरे लिए, मेरे लिए जीएसटीआर 4 ए में ऑटो पॉपुलेट हो गया जाएगा बच्चा। कहाँ आएगा बेटा? Auto population of inward supplies in my form number GSTR 4 A. अच्छा, जीएसटीआर 4 में क्या क्या आएगा बेटा? Invoice wise interstate as well as interstate inward supplies received from registered and unregistered person बच्चा, and consolidated details of outward supplies made बेटा। अच्छा सॉरी, जीएसटीआर 4 में क्या क्या इंफॉर्मेशन होगी बेटा, वो बात चल रही है। सर जितने भी मैंने इनवॉइस वाइज इनवर्ड सप्लाई ली है प्लस जितना भी अनरजिस्टर्ड लोगों से भी परचेज करी है वो सब रजिस्टर्ड हो या अनरजिस्टर्ड जिनसे भी परचेज किया वो सब जीएसटीआर 4 में आएगा। प्लस आउटवर्ड सप्लाई जो होती है बेटा वो कंसोलिडेटेड, कंसोलिडेटेड डेटा में को एक साथ फर्निश करना पड़ता है कि मेरा टर्नओवर इतना था, इतना टैक्स पे किया, बात खत्म सर। सर फिर ध्यान देना बच्चा, अगर statement of returns for the period prior to opting for composition scheme, sir जिस दिन मैंने कंपोजिशन स्कीम ऑप्ट किया, 1 अप्रैल से मैंने कंपोजिशन स्कीम ऑप्ट किया, तो 31 मार्च तक जितना भी मैंने सप्लाई किया उन सबके लिए जीएसटीआर 1 और जीएसटीआर 3 भी मेरे को फाइल करना पड़ेंगे। मतलब period prior to the opting for composition scheme मेरे को नॉर्मल रिटर्न फाइल करना पड़ेंगे जीएसटीआर 1 और 3 भी बेटा। Then statement of returns for the period prior to exiting from composition scheme, मान लो 14 फेब को आपका टर्नओवर क्रॉस हो गया 1.5 करोड़ बेटा, या किसी भी कारण से आप कंपोजिशन से बाहर हो गए, तो 14 फेब तक जो आपने सप्लाई किया उन सब पे तो कंपोजिशन स्कीम वाला रिटर्न जीएसटीआर 4 फाइल करना पड़ेगा, GST सीएमपी 08 फाइल करके टैक्स पे करना पड़ेगा बेटा आपको। क्लियर? डन। तो जिस दिन तक आप कंपोजिशन स्कीम में थे उस दिन तक का आपको जो टर्नओवर था, जो सप्लाई थी, वो जीएसटीआर 4 के थ्रू आपको फर्निश करना पड़ेगा। अच्छा, 15 फरवरी से आप नॉर्मल स्कीम में आ गए बेटा, या 14 फेब को जिस दिन टर्नओवर क्रॉस हुआ, जिस वक्त टर्नओवर क्रॉस हुआ उसके बाद वाले जो इनवॉइस थे उसके लिए आप नॉर्मल स्कीम में आ गए, तो उस टर्नओवर को 14 फेब मिड डे मान लो, मिड डे से लेकर 14 फेब से लेकर 14 फेब मिड डे से लेकर फरवरी एंड तक जो आपने सप्लाई करा उसके लिए आपको जीएसटीआर 1 और 3 भी फाइल करना पड़ेगा। पर 14 फेब जब तक आप कंपोजिशन स्कीम में थे उस तब, अ, तब तक के टर्न, टर्नओवर के लिए आपको GST सीएमपी 08 फाइल करके टैक्स पे करना पड़ेगा, और तब तक के टर्नओवर के लिए आपको जीएसटीआर 4 फाइल करना पड़ेगा बच्चों। क्लियर? डन। आइए बच्चों, details of inward supplies of person having UIN, जैसे हमने बात करी क्या, UIN holders United Nations organisations के स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन बेटा, क्लियर, या उनके कोई स्पेसिफिक प्रोजेक्ट चल रहा है बेटा, या फॉरेन एम्बेसी वगैरह जिनको यूआईएन नंबर दिया गया है, उन्होंने कोई अगर इनवर्ड परचेज किया है तो उस पर जो GST पे किया उसका उसको रिफंड मिलता है, तो उसके लिए उनको क्या करना पड़ेगा, फॉर्म नंबर जीएसटीआर 11 फाइल करना पड़ता है along with the application for such refund claim. ठीक है, डन। आइए बच्चों, फर्स्ट रिटर्न, अरे बहुत इजी है बेटा, मजा आ गया सर, सुनना ध्यान से।
फर्स्ट रिटर्न सेक्शन 40, सरकार अगर कोई पर्सन लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन था मान लो 14 फेब को, उसने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया कब? 1 मार्च को। रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कब मिला बेटा? 5 मार्च को। What is the effective date of registration? 14 Feb. तो 14 Feb is the effective date of registration. तो सर 14 फेब से लेकर जो उसने पूरा सप्लाई किया जब तक उसको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं मिला, वो सब भी तो उसको रिटर्न में डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो सर फरवरी महीने का रिटर्न फाइल हुआ कब? 20 मार्च या उससे पहले पहले, तो उसको 14 फेब से लेकर 28 फरवरी तक जो सप्लाई हुआ वो 20 मार्च को रिटर्न में डिक्लेयर, डिक्लेयर करना पड़ेगा। सर 1 मार्च से लेकर 31 मार्च तक जो सप्लाई होगा उसका सर 20 अप्रैल उससे पहले पहले GSTR 3B में फाइल करना पड़ेगा। कुल मिला के जिस पीरियड के लिए आप रजिस्टर्ड नहीं थे पर आपका इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 14 फेब हो गया, हाँ है ना भाई, तो इस पीरियड के लिए जो आपने सप्लाई किया 14 फेब से लेकर 5 मार्च तक जो आपने सप्लाई किया वो सब भी आपको अपने रिटर्न में डिक्लेयर करना पड़ेगा इन योर फर्स्ट रिटर्न बेटा। Okay done. Annual return, sir every registered person is required to file the annual return. Financial खत्म होने के बाद 31 दिसंबर या उससे पहले पहले आपको एनुअल रिटर्न फाइल करना पड़ेगा इन फॉर्म नंबर GSTR 9। हम बात ऑलरेडी कर चुके हैं बेटा, पर इन फॉलोइंग लोगों को सर एनुअल रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। किनको? Casual taxable person, NRTP, input service distributor को। अब आईएसडी इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर क्या होता है ये मैंने आपको पढ़ाया नहीं क्योंकि आपका सिलेबस में आता भी नहीं बेटा, ठीक है सर। फिर persons authorised to collect and deduct TDS और टीसीएस बच्चों। Then any department of the central government और स्टेट गवर्नमेंट और local authority whose books of account are subject to audit by C and AG बेटा, controller and auditor general of India उनका ऑडिट वैसे भी करता है बेटा, या फिर an auditor who is appointed for auditing the accounts of local authority under any law for the timing in force. अगर इनका ऑडिट हो चुका है तो इनको एनुअल रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। प्लस ओआईडीआर सर्विस सप्लायर जो आउट ऑफ इंडिया से इंडिया में ओआईडीआर सर्विस दे रहे हैं बेटा, इनको भी सर एनुअल रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं होती है। क्लियर? बाकी सबको एनुअल रिटर्न फाइल करना पड़ेगा बच्चों, हाँ है ना भाई। प्लस कमिश्नर के पास पावर की वो चाहे तो कुछ कैटेगरी ऑफ पर्सन को एग्जाम भी कर सकता है from filing the annual return. जैसे एग्जाम क्या भी बेटा, जिनका भी टर्नओवर 2 करोड़ या उससे कम है उनको एनुअल रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं, उनको एग्जाम क्या है बेटा, ठीक है। वो आपके सिलेबस में नहीं आता इसलिए बताया नहीं मैंने आपको, ठीक है। बाकी 2 करोड़ या उससे कम के जिनके टर्नओवर है एग्रीगेट टर्नओवर, उनको एनुअल रिटर्न फाइल करने से एग्जाम किया हुआ बेटा। आइए सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट में आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ बेटा कि अगर आपके फाइनेंशियल टर्नओवर में और GST वाले टर्नओवर में कोई डिफरेंस है तो आपको एक एनुअल रिटर्न के साथ में एक सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट भी सबमिट करना पड़ेगा in form number GSTR 9C along with the annual return. पर ये उन्हीं को फाइल करना जिनका aggregate turnover in the financial year was exceeding rupees 5 CR। Clear? Done sir.
अब मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूं कि एनुअल रिटर्न फाइल करने में लेट हो गए तो लेट फाइल कर सकते हो विद लेट फाइलिंग फी, पर तीन साल निकल गए, अब आपको एनुअल रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है, हम फाइल ही नहीं करने देंगे, except where the government allows the same. वो बात अलग होगी बेटा, अगर गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया बात अलग है सर। तो सेम बात हमने जीएसटीआर एट के लिए फाइल करी पढ़ी, टीडीएस के लिए, टीसीएस के लिए बच्चा, सेम जीएसटीआर वन, सेम थ्री बी और सेम एनुअल रिटर्न के लिए बेटा। ओके डन। अब मेरे मालिक अगर रिटर्न फाइल करने में आप लेट करते हो, क्लियर सर, तो तुमको पता है तुम्हारी एक, तुम्हारी इस एक छोटी सी गलती से तुम्हारा कितना तमाशा होगा, इसका तुम्हें अंदाजा ही नहीं है। तो सर मैं बताता हूं अंदाजा देने के लिए सर, सेक्शन 46 सबसे पहले नोटिस टू रिटर्न डिफॉल्टर्स। सबसे पहली बात ये लिखी क्या, अगर आप रिटर्न नहीं फाइल करते हो ड्यू डेट से पहले तो सर आपको एक नोटिस सर्व कर दिया जाएगा डिपार्टमेंट के थ्रू, सिस्टम जनरेटेड नोटिस आएगा और उस नोटिस में बोल देंगे क्या अगले पंद्रह दिन में आप रिटर्न सबमिट कर देना, अगले पंद्रह दिन में आप रिटर्न सबमिट कर देना। पर अगर आपने अगले पंद्रह दिन में रिटर्न सबमिट नहीं किया तो क्या होगा पता है आपको? इसका अंदाजा आपको नहीं है, क्योंकि इसका अंदाजा आपको CA फाइनल लेवल में आने के बाद फिर पता पड़ेगा, क्योंकि वहां पे असेसमेंट का एक सेक्शन दे रखा है और वहां पे ऑफिसर के पास पावर अराइज हो जाता है कि वो अपने अवेलेबल इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड्स के बेस पे बेस्ट जजमेंट यूज करके असेसमेंट कर सकता है बेटा। उसको बोलते हैं क्या, best judgement assessment. Clear sir? अगर पंद्रह दिन में आपने रिटर्न फाइल नहीं किया नोटिस आने के बाद भी, तो वो सिलेबस में नहीं आता है बेस्ट जजमेंट वाला। या तो केवल कितना लिखा है कि अगर आपने रिटर्न फाइल करने में लेट किया, डिफॉल्ट किया, तो आपको नोटिस सर्व हो जाएगा, नोटिस सर्व करके बोल देंगे कि अगले पंद्रह दिन में रिटर्न सबमिट कर देना बेटा। नहीं किया तो क्या होगा, इसका अंदाजा अभी आपको नहीं है, इसका अंदाजा आपको CA फाइनल में आके लगेगा, पर मैं आपको बता चुका हूं कि इसका नुकसान क्या है बेटा। अब सर सुनना, आप पंद्रह दिन में रिटर्न फाइल करो या ना करो, लेट फाइलिंग फी तो आपको पे करनी ही पड़ेगी। मतलब twenty, twenty is the due date, आपने ट्वेंटी वन को फाइल किया तो भी एक दिन का लेट फाइलिंग फी पे करना पड़ेगा बच्चा। मतलब ये नोटिस जो सर्व किया है उसके पंद्रह दिन में रिटर्न फाइल करो या ना करो, लेट फाइलिंग फी तो है ही है बेटा। अब लेट फाइलिंग फी कितना है बच्चों, देखना ध्यान से। सर फर्स्ट, अगर आप जीएसटीआर वन फाइल करने में लेट हो गए बेटा, स्टेटमेंट ऑफ आउटर सप्लाई, या रिटर्न फाइल करने में लेट हो गए थ्री बी, या फाइनल रिटर्न फाइल करने में लेट हो गए, या टीसीएस का स्टेटमेंट सबमिट करने में लेट हो गया ईसीओ, तो ऐसे केस में लेट फाइलिंग फी कितना है बेटा, rupees hundred per day under CGST act और rupees five thousand whichever is lower. अच्छा ये सीजीएसटी लेट फाइलिंग फी है बेटा, equal late filing fee is under their SGST also बेटा, मतलब दो सौ रुपए late filing fee per day, subject to maximum दस हजार रुपए। फॉर एग्जाम में आपको केवल सीजीएसटी लिख के आना बेटा, क्योंकि आपके कोर्स में केवल सीजीएसटी ही आता है। पर सौ रुपए पर डे बहुत बड़ा अमाउंट होता है सर। अगर पांच दिन लेट हुआ सर तो पांच सौ रुपए तो लेट फाइलिंग फी है। अरे कई सारे बिजनेसमैन ऐसे हैं जो दिन के पांच सौ रुपए कमाते भी नहीं बेटा।
क्लियर? अब उनके लिए इतना लेट फाइलिंग फी बोलते हैं कितना नुकसान हो जाएगा, इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया बेटा, थोड़ी रहम करी इन पे और लेट फाइलिंग फी क्या कर दिया, रिड्यूस किया बेटा। कितना रिड्यूस किया सुनना, ये टेबल आपको याद करना पड़ेगा, एग्जाम में आता है कभी-कभी। सर अगर रजिस्टर्ड पर्सन का निल आउटवर्ड सप्लाईज था या सर रिटर्न जो था वो निल था बेटा, तो जीएसटीआर 1 हो या थ्री बी या जीएसटीआर 4 हो, अगर वो निल है और निल रिटर्न या निल स्टेटमेंट फाइल करने में लेट हो गया तो भी late filing fee rupees ten per day subject to maximum 250। ये 250 पर रिटर्न है बेटा सीजीएसटी का। Clear sir? Rupees ten per day subject to maximum 250 CGST का लेट फाइलिंग फी। फिर अगर किसी असेसी का turnover in the preceding financial year was up to rupees 1.5 crore, अच्छा निल है तो सर आपका टर्नओवर प्रीवियस ईयर में कितना भी उससे कंसर्न नहीं है, लेट फाइलिंग फी इतना ही रहेगा बेटा। निल वालों के अलावा बात कर रहा हूं मैं आपसे बेटा, अगर किसी एससी का जीएसटीआर 1 या थ्री बी या 4 फाइल करने में लेट हो गया और उसका प्रीसीडिंग ईयर में turnover was, sorry in the preceding year में उसका turnover was up to rupees 1.5 crore, तो लेट फाइलिंग फी केवल रुपीज 25 है बेटा। 25 रुपए late filing fee subject to maximum rupees 1000 बस। क्लियर? वो 5000 रुपए और 100 रुपए पर डे नहीं है, 25 रुपए ही बेटा, और सब्जेक्ट टू मैक्सिमम 1000 ही है। फिर अगर टर्नओवर मोर देन 1.5 करोड़ पर अप टू रुपीज 5 करोड़ था इन दी प्रीसीडिंग ईयर और जीएसटीआर 1 या थ्री बी फाइल करने में लेट हो गया, तो ऐसे केस में late filing fee rupees 25, maximum 2500 is the late filing fee बेटा। अच्छा यहाँ पे जीएसटीआर 4 नहीं लिखा है क्योंकि जीएसटीआर 4 तो कंपोजिशन स्कीम वालों के लिए होता है और कंपोजिशन स्कीम उन्हीं को मिलती है जिनका, जिनका टर्नओवर प्रीवियस में 1.5 करोड़ से कम होता है बेटा। ये तो वैसे भी कौन लोग है बेटा जिनका टर्नओवर मोर देन 1.5 करोड़ अप टू 5 करोड़ था बेटा, तो वैसे भी कंपोजिशन स्कीम ये लोग ले नहीं सकते, इसलिए इनके लिए जीएसटीआर 4 लिखा भी नहीं बेटा। तो जीएसटीआर 1 या थ्री बी फाइल करने में लेट होगा तो rupees 25 per day subject maximum 2500। Then TDS वाले लोग जीएसटीआर 7 फाइल करने में लेट हो गए तो rupees 25 per day maximum rupees 1000 is the late filing fee. ISD अगर लेट फाइल कर रहा है जीएसटीआर 6 तो लेट फाइलिंग फी कितना है, rupees 25 per day maximum rupees 5000 ISD के लिए बेटा। वैसे आईएसडी का भी याद नहीं करेंगे तो भी चल जाएगा क्योंकि आपके सिलेबस में आईएसडी नहीं आता बच्चा, ठीक है। प्लस अगर आप एनआरटीपी हो जिसका total amount of CGST payable in the said return is nil, वो अगर जीएसटीआर 5 फाइल करने में लेट हो गया तो rupees 10 per day subject maximum 5000 रुपए बेटा। तो पर डे वाली लेट फाइलिंग फी कम करी, पर मैक्सिमम फी कितना है 5000, वो कम नहीं किया बेटा इसके लिए। पर अगर निल टैक्स पेबल नहीं है, कुछ GST लायबिलिटी बनती है और लेट फाइलिंग तो और जीएसटीआर 5 फाइल करने में लेट हो गया तो rupees 25 per day maximum rupees 5000 is the late filing fee बेटा। क्लियर? अब सुनना बच्चों ध्यान से, मतलब कुल मिला के वापस रिवाइज करता हूं आपको बेटा, अगर आपका प्रीवियस सॉरी अगर आपका निल जीएसटीआर वन है, निल जीएसटीआर थ्री बी है, निल GST सीएमपी जीरो, निल जीएसटीआर फोर है, तो लेट फाइलिंग फी कितना बेटा? Rupees ten, subject maximum rupees two fifty बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर? पर अगर निल नहीं था, टैक्स पेबल था या निल रिटर्न नहीं था आपका बेटा, क्लियर? और अगर आप जीएसटीआर वन या थ्री बी या फोर फाइल करने में लेट हो गए, पर आपका प्रीवियस ईयर टर्नओवर 1.5 करोड़ या उससे कम था, तो रुपीज पच्चीस सब्जेक्ट टू मैक्सिमम रुपीज थाउजेंड। पर more than rupees 1.5 crore turnover up to rupees 5 crore तो रुपीज पच्चीस maximum 2500 is late filing fee, GSTR one या थ्री बी बेटा। क्लियर सर? फिर अच्छा एक बात अगर आपने नोट करी हो बेटा, जीएसटीआर वन और थ्री बी फाइल करने में लेट हो गए, लेट फाइलिंग फी ये दे रखा है, पर अगर आपका टर्नओवर मोर देन 5 करोड़ था इन प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर, तो भाई साहब जीएसटीआर वन या थ्री बी फाइल करने में अगर आप लेट हो गए तो, तो लग गए बेटा। मोर देन 5 करोड़ टर्नओवर अगर आप कहे तो लेट फाइलिंग फी कम नहीं करी आप लोगों के लिए। आप लोगों के लिए ऐसे केस में लेट फाइलिंग फी कितना है बेटा? रुपीज हंड्रेड पर डे और rupees five thousand whichever is lower is the late filing fee. वो तो जिनका turnover up to rupees five crore है उन्हीं के लिए कम करी बेटा। क्लियर? अच्छा हाँ, अगर आपका निल रिटर्न है बेटा तो, तो हर केस में भले टर्नओवर कितना भी हो बेटा, हमेशा दस रुपए पर डे ही है, सब्जेक्ट टू मैक्सिमम टू फिफ्टी बेटा। ठीक है सर। फिर टीडीएस वाले जीएसटीआर सेवन फाइल करने में लेट हो गए, पच्चीस रुपए per day subject to maximum thousand बेटा। फिर आईएसडी पच्चीस रुपए पर डे मैक्सिमम पांच हजार बेटा। एनआरटीपी के लिए नील है तो दस रुपए, और अगर नील के अलावा टैक्स पेबल है बेटा उसका पच्चीस रुपए पर डे पर मैक्सिमम पांच हजार रुपए लेट फाइलिंग फी है एनआरटीपी के लिए जीएसटीआर फाइव फाइल करने में लेट हुआ तो। क्लियर? ये late filing fee return file करने में। अगर आप एनुअल रिटर्न फाइल करने में लेट हो गए तो लेट फाइलिंग फी कितना है? Rupees hundred per day subject to maximum point two five percent of the turnover in the state whichever is lower. सौ रुपए पर डे और point two five percent of the turnover in the state whichever is lower is the late filing fee अगर एनुअल रिटर्न फाइल करने में लेट हुए तो। पर अगेन ये सौ रुपए पर डे और point two five percent of the entire turnover whichever is lower, ये अगेन क्या होता है सर? बहुत भारी अमाउंट पड़ता है बेटा। इसलिए अगेन गवर्नमेंट ने क्या किया बेटा, 2022-23 onwards late filing fee annual return के केस में भी कम कर दी बेटा। कितनी करी बेटा? अगर आपका turnover was up to rupees five crore in the current financial year, previous year नहीं, करंट फाइनेंशियल ईयर बेटा, तो ऐसे केस में लेट फाइलिंग फी कितना? Rupees twenty five per day subject to maximum point zero two percent of the turnover in the state और यूनियन टेरिटरी बेटा। अगर turnover was up to rupees five crore in the current financial year और उसका एनुअल रिटर्न फाइल करने में लेट हुए तो इतना फीस है बेटा। पर मोर देन फाइव करोड़ पर अप टू रुपीज ट्वेंटी करोड़ अगर आपका।
एग्रीगेट टर्नओवर था और अगर आप एनुअल रिटर्न फाइल करने में लेट हो गए तो लेट फाइलिंग फी कितना है बेटा? डबल, पच्चीस नहीं पचास रुपए पर डे। मैक्सिमम कितना है बेटा? वो पॉइंट जीरो टू परसेंट ही है बेटा। क्लियर? तो अप टू फाइव करोड़ टर्नओवर पच्चीस रुपए और point two, point zero two percent of the turnover. और अगर more than rupees five crore up to rupees twenty crore turnover आपका तो sir rupees fifty per day subject maximum point zero two percent of the turnover बेटा। हाँ है ना भाई? पर सर ध्यान देना बेटा, ये अप टू ट्वेंटी करोड़ तक का टर्नओवर वालों के लिए ही है। अगर मोर देन रुपीज ट्वेंटी करोड़ अगर आपका टर्नओवर था तो, तो लग गए बेटा कितने? सौ रुपए per day subject maximum point two five percent of the turnover बच्चा। हाँ है ना भाई? डन। अच्छा अगेन यहाँ भी मैंने नोट दे रखा बेटा कि लेट फाइलिंग फी जो मैंने बताई आपको, ये सीजीएसटी की लेट फाइलिंग फी है। Equal late filing fees applicable under SGST act also बच्चों। इसी के साथ भारत माता की जय। ये रिटर्न फाइल करने में लेट फाइल कितना, लेट फी कितना लगता है वो भी बात कर ली बेटा। आइए अगला टॉपिक क्या है? GST practitioner. सर ये GST प्रैक्टिशनर क्या होता है? सर अगर आप as a GST practitioner registration करा देते हो अपना ऑन द GST पोर्टल, तो आप अपना खुद का, मतलब GST प्रैक्टिशनर अपना खुद का लॉगिन आईडी पासवर्ड यूज करके क्लाइंट के डेटा को एक्सेस करके उसका रिटर्न फाइल कर सकता है। नॉर्मली क्या होता है, क्लाइंट का रिटर्न फाइल करने के लिए सीएल साहब को क्लाइंट का लॉगिन आईडी पासवर्ड चाहिए होता है और उसका यूजर आईडी पासवर्ड यूज करके CS साहब रिटर्न फाइल करते हैं। पर अगर आपने एज ए GST प्रैक्टिशनर अपने आपका GST पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करा दिया तो ऐसे केस में आप खुद का ही, जिस क्लाइंट ने आपको ऑथराइज किया जो काम करने के लिए, वो काम आप खुद के लॉगिन आईडी पासवर्ड को यूज करके डेटा को एक्सेस कर सकते हो क्लाइंट के और रिटर्न फाइल कर सकते हो बच्चों। देखते ध्यान से, what is the eligibility criteria for GST practitioner. First, a person who is an Indian citizen, person of sound mind. ध्यान देना बच्चा, कहीं गड़बड़ नहीं हो जाए वरना GST प्रैक्टिशनर भी नहीं बन पाएंगे। अच्छे से पढ़ाई करो। Not adjudicated as insolvent. Sir जो पर्सन इंसॉल्वेंट है ऑलरेडी, हाँ है ना भाई, सर वो कभी भी GST प्रैक्टिशनर नहीं बन सकता। A person who has been convicted by a competent court, बेटा जो खुद एक मुजरिम करार दिया गया है वो किसी की प्रैक्टिशनर क्या बनेगा? खुद का प्रैक्टिस ढंग से नहीं कर पा रहा बेटा वो। जब खुद का प्रैक्टिस अच्छे से नहीं कर पा रहा दूसरों की क्या GST प्रैक्टिशनर बनेगा बेटा। Okay, satisfies any of the condition बेटा, ये फॉलोइंग कंडीशंस भी सेटिस्फाई करनी पड़ेगी। First, retired officer of the commercial tax department of any state government या सीबीआईसी डिपार्टमेंट का रिटायर्ड ऑफिसर था, who during the service under the government had worked in a post not lower than the rank of Group B gazetted officer for a period of at least 2 years.
ग्रुप बी गजेटेड ऑफिसर की रैंक या उसके अबव रैंक वाले ऑफिसर की तरह उसने काम किया for at least more than 2 years, at least 2 years बच्चा। Then enrolled as a sales tax practitioner और tax return preparer under earlier indirect tax laws, service tax VAT वगैरह में सेल्स टैक्स रिटर्न प्रिपेयरर था for not more than, not less than 5 years बेटा, मतलब एटलीस्ट 5 साल के लिए वो सेल्स टैक्स रिटर्न प्रिपेयरर था। He has acquired any of the prescribed qualification which are mentioned below बेटा। ओके, तो सर ये सब तो है ही है, प्लस ये भी होना चाहिए बेटा। हाँ है ना भाई, अगर आप इंडियन सिटीजन हो, पर्सन ऑफ साउंड माइंड हो, इंसॉल्वेंट नहीं हो, कोई भी कन्विक्ट नहीं हुए, किसी कोर्ट ने मुजरिम करार नहीं दिया, तो अगर ये फॉलोइंग क्वालिफिकेशन आप में, आपके पास है तो yes you are eligible for GST practitioner. First graduation, ये आज समझ में आया बीकॉम क्यों इंपॉर्टेंट है। तो ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री और its equivalent examination having a degree in commerce, law, banking including higher auditing और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन या business management from any Indian university established by any law for the timing in force, या फिर same degree examination of any foreign university which is recognised by Indian university which is equivalent to degree examination of one above बेटा। Third, any other examination notified by government on the recommendation of the GST council for this purpose. कई बार GST काउंसिल क्या करेगा, आपके लिए एग्जाम रख देगा बेटा, वो एग्जाम पास करो तब जाके आप बनोगे क्या, GST प्रैक्टिशनर बेटा। Any degree examination of the Indian university और of any foreign university recognised by Indian university age is equivalent to degree examination बेटा। इंडियन यूनिवर्सिटी या फॉरेन यूनिवर्सिटी का कोई आपने डिग्री एग्जामिनेशन पास किया हुआ बेटा। And last, he has passed final examination of the ICAI, ICSI और Institute of Cost Accountants of India, तो वो एलिजिबल हो सकता है as a GST practitioner. Bharat माता की जय। सर फाइनल एग्जामिनेशन इंटरमीडिएट नहीं बचा ना। अब सर कौन कौन से काम वो कर सकता है? मान लो आप एलिजिबल हो गए, आपने अपना रजिस्ट्रेशन करा दिया एज ए GST प्रैक्टिशनर। अब आप काम क्या क्या कर सकते हो as a GST practitioner? First देखो ध्यान से, पहली बात तो क्लाइंट आपको पहले ऑथोराइज करना चाहिए तो ही आप वो काम कर पाओगे क्लाइंट के लिए बेटा। A GST practitioner can undertake any or all of the following activities on behalf of registered person if so authorized by him बेटा। रजिस्टर्ड पर्सन ने अगर आपको ऑथराइज किया तो आप ये फॉलोइंग काम कर सकते हो बेटा। क्या क्या काम? फर्स्ट, एक minute, furnish the details of outward supplies, GSTR 1 file कर सकते हो बच्चा। Furnish the monthly, quarterly and annual और फाइनल रिटर्न फाइल कर सकते हो बच्चा। Make deposit of credit into the electronic cash ledger, file a claim for refund, file an application for registration amendment और cancellation, then furnish information for generation of e-way bill, furnish details of challan in prescribe form. जैसे जॉब वर्क के केस में गुड्स भेजना है तो चालान जनरेट करना पड़ता है, वो भी वो फिल कर सकता है बेटा।
File an application for amendment और cancellation of enrolment as a transporter और वेयरहाउस ऑपरेटर बेटा। वेयरहाउस ऑपरेटर और ट्रांसपोर्टर अगर GST में रजिस्टर्ड नहीं है पर वो टैक्सेबल गुड्स में डील करते हैं बेटा, टैक्सेबल गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन करते हैं या टैक्सेबल गुड्स का स्टोर करते हैं वेयरहाउस में, तो उनको एनरोलमेंट नंबर लेना पड़ता है बेटा, भले रजिस्ट्रेशन नहीं है। क्लियर? उसको अमेंड कर सकता है, कैंसिल कर सकता है GST प्रैक्टिशनर बेटा, अगर उसको ऑथराइज किया तो बेटा। File an intimation to pay tax under composition scheme और withdraw from the composition scheme बेटा। ये सब काम कर सकता है GST प्रैक्टिशनर अगर वो क्लाइंट उसको ऑथराइज करता है तो बेटा। पर where the application is relating to cases covered in clause number D, E and I about. D क्या था बेटा? रिफंड के लिए अप्लाई करना। ई क्या बेटा? रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन अमेंड करना या कैंसिल करना। आई क्या बेटा? कंपोजिशन स्कीम में आना या उससे बाहर निकलना। ये तीनों सीरियस स्टेप होती है बेटा। इसलिए अगर इनकी एप्लीकेशन फाइल करी है बाय GST प्रैक्टिशनर तो a confirmation shall be sought from the registered person बेटा। आपके ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएँगे, उससे वेरीफाई करोगे तब जाके ये GST प्रैक्टिशनर ये तीनों काम कर पाएगा बेटा। And the application shall not be further proceeded with until the registered person gives his consent for the same बेटा। हाँ है ना, वरना पता पड़ा GST प्रैक्टिशनर ने आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया और आपके तो बैंड बज गया बेटा। इसलिए आपकी कंफर्मेशन चाहिए, उसके बाद ये तीन काम कर पाएगा बेटा। क्लियर? डन। ये था GST प्रैक्टिशनर। आइए बच्चों, classification of goods under GST. आपको पता है बच्चा क्या सर, लगभग पाँच लाख से ज्यादा गुड्स कवर कहां? टैरिफ के अंदर बेटा। GST का टैरिफ आपके कोर्स में नहीं आता है, पर GST टैरिफ कभी आपके हाथ में दे दिया तो उसमें गुड्स का एचएसएन कोड निकालना आपको आना चाहिए। इसलिए थोड़ा सा आइडिया दिया आपको क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स के रिगार्डिंग बेटा। जब GST नया नया आया सर, अब लोगों को एचएसएन कोड निकालने की बात समझ नहीं आई कि एचएसएन कोड क्या होता है बेटा। तो गवर्नमेंट ने यहां थोड़ा सा समझाने की कोशिश करी। क्या होता है, डब्ल्यूटीओ ने अपने सारे मेंबर कंट्री के साथ एक एग्रीमेंट किया है, उसका नाम क्या है? GATT, general agreement on trade and tariff. WTO ने अपने मेंबर कंट्री के साथ जो एग्रीमेंट किया उसके थ्रू एक शेड्यूल इश्यू किया, रेट ऑफ टैक्स वाला बेटा, जिसमें सारी गुड्स का नाम और उसके आगे एक एक नाम, एक नंबर लेकर के सारे गुड्स के नाम के आगे बेटा। क्लियर? और सर सारी मेंबर कंट्रीज ऑफ डब्ल्यूटीओ, मतलब वर्ल्ड के सारे देशों को बोल दिया क्या, आप भी अपने अपने देश का जो टैक्स का शेड्यूल बनाएँगे गुड्स और सर्विस का, वो इस अकॉर्डिंग ही बनाए, so that system of nomenclature सारे मेंबर कंट्री ऑफ डब्ल्यूटीओ में हार्मोनाइज्ड रहे। इसलिए उसको बोलते हैं क्या, हार्मोनाइज्ड सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर। जिस नंबर पे कोई गुड्स इंडिया में लिखा हुआ है, मान लो कोई नंबर है six seven eight zero one zero nine zero बेटा, this is the HSN code of any goods. World में किसी भी कंट्री के पास चले जाना जो डब्ल्यूटीओ का मेंबर है बेटा, उसके भी इसी नंबर पे वो गुड्स मिलेगी, बस रेट ऑफ टैक्स हर कंट्री ने अपने अपने हिसाब से चेंज किया हुआ बेटा। क्लियर? तो सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर बहुत हार्मोनाइज हो जाएगा, इसलिए इस कोड को बोलते हैं क्या, एचएसएन कोड।
क्लियर? अब गवर्नमेंट ने क्या किया, पूरे टैरिफ में जो 4-5 लाख गुड्स कवर्ड है उसको सिस्टमेटिक ग्रुपिंग किया बेटा। तो पूरे टैरिफ को इन्होंने सेक्शंस में डिवाइड किया, सेक्शन मतलब हिस्सों में डिवाइड किया, फिर सेक्शंस को चैप्टर्स में डिवाइड किया, फिर हर चैप्टर जब शुरू हुआ उसको हेडिंग्स में डिवाइड किया, हेडिंग में भी ग्रुपिंग करी सब हेडिंग को, और फिर टैरिफ आइटम दिया, और यहाँ जाके रेट ऑफ टैक्स दे रखा, जैसे 18% है, 9% जो भी रेट है बेटा। मतलब किसी भी गुड्स या सर्विस पर अगर आपको रेट ऑफ टैक्स निकालना है तो ये पूरा पड़ाव आपको पार करना पड़ेगा, तब जाके रेट ऑफ टैक्स निकलेगा बेटा, तब जाके एचएसएन कोड निकलेगा बेटा। क्लियर? चलिए और मैं आपको बताता हूँ बच्चों, प्लस हर चैप्टर को इन्होंने 2 डिजिट नंबर दिया, जैसे चैप्टर नंबर 67 तो 67, चैप्टर में हेडिंग आएगी उसको 2 डिजिट नंबर और दिया, जैसे 6780, 1020, 1215, ऐसी बहुत सारी हेडिंग दे रखी बेटा। फिर सब हेडिंग को 2 डिजिट नंबर और दिया बेटा, फिर टैरिफ आइटम को सिक्स, 2 डिजिट नंबर और दिया, और तब जाके ये जैसे 9080 जो भी नंबर है बेटा, तब जाके आपका टैरिफ आइटम नंबर निकलेगा। इसको बोलते हैं क्या, एचएसएन कोड। और हर गुड्स हर सर्विस का इन्होंने एचएसएन कोड नंबर दे रखा है। अब सर कभी भी इस कोड के बारे में बात होगी तो इस कोड को आप पढ़ेंगे तो देखेंगे इसमें कौन कौन सी गुड्स कवर है बेटा, उस पर रेट ऑफ टैक्स क्या है, उसके बारे में कोई एग्जाम्पशन दे रखा है, नहीं दे रखा है। गवर्नमेंट ने हर गुड्स और सर्विस का एचएसएन कोड दे दिया बेटा, आपको एचएसएन कोड याद करने की जरूरत नहीं होती बेटा। क्लियर? समझे मेरी बात बच्चों? डन। अच्छा पता है ये एचएसएन कोड कोई नया नहीं है बेटा, पहले एक्साइज हुआ करता था, कस्टम्स ड्यूटी अभी भी है बेटा, पूरे वर्ल्ड में इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन अभी भी होते हैं, हर देश में कस्टम है बेटा, सब में टैरिफ ऑलरेडी था बेटा, ये तो GST में भी सेम अडॉप्ट कर लिया बेटा, बस रेट ऑफ टैक्स GST की लगा दी बेटा। बाकी जिस नंबर पे गुड्स कस्टम है उसी नंबर पे गुड्स GST में भी मिलेगा बेटा आपको। क्लियर? डन। सरकार फिर जब सर्विसेज इंट्रोड्यूस करी GST में बेटा, तो गवर्नमेंट ने टैरिफ के अंदर नाइनटी नाइन्थ चैप्टर भी ऐड किया है बेटा। टैरिफ के अंदर 98 चैप्टर पहले थे बेटा, यहाँ पे 98, एक नया चैप्टर ऐड किया 99 चैप्टर, जो किसका था बेटा, सर्विसेज का था बच्चों। क्लियर? और उसमें सारी सर्विसेज की लिस्ट डाल के हर सर्विस को भी एक एचएसएन कोड दे दिया बेटा। हाँ है ना भाई? उसको बोला गया सर सर्विसेज का एचएसएन कोड, सारी सर्विसेज को भी क्लासिफाई कर दिया बेटा। तो किसी भी सर्विस का आपको एचएसएन कोड निकालना तो उसका 99 चैप्टर में आपको डाल-, जाना पड़ेगा बेटा। फिर उसमें सेक्शन दिए, फिर उसमें हेडिंग दी, फिर उसका ग्रुपिंग किया, और फिर टैरिफ आइटम या सर्विस कोड दिया बेटा। और आपको किसी भी सर्विस का कोड निकालना है तो सर ये पड़ाव पार करके यहाँ तक पहुँचना पड़ेगा, तब जाके आपको सर्विस का कोड मिलेगा, 8 डिजिट एचएसएन कोड, और यहाँ जाके रेट ऑफ टैक्स मिलेगी बेटा आपको बेटा। हाँ है ना भाई? क्लियर? तो this is how systematically each and every goods and service have been classified, और अकॉर्डिंगली आप उस गुड्स का या सर्विस का एचएसएन कोड निकालेंगे, अकॉर्डिंगली आप रेट ऑफ टैक्स निकालेंगे बेटा। और इसी के साथ भारत माता की जय। और इसी के साथ ये चैप्टर भी खत्म होता है अब। एंड सर लास्ट में पूछूंगा आपसे क्या, हाउ इज जोश? Hi sir. And sir maintain करें अपनी पढ़ाई की स्पीड को, अपने कंसंट्रेशन को, मस्त होके पढ़े, खुश होके पढ़े, विच इज मोर इंपॉर्टेंट। ध्यान रखना, अपना टाइम आएगा नहीं, अपना टाइम आ गया है। यही वो वक्त है अपने आप को प्रूव करने का। जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन आप कुछ प्रूव नहीं करने वाले। प्रूव करना है अगर उस दिन, तो वो आज मेहनत करोगे तो उस दिन अपना प्रूव हो जाएगा बच्चों। क्लियर? और अपना टाइम आ गया है, अभी नहीं तो कभी नहीं, लगा दो अपना पूरा दम। और sir my all wishes are for you guys. मस्त होके पढ़िए, खुश होके पढ़िए, which is more important. Love you lot, all the best sir. दुआओं में याद रखिएगा बेटा, ऑल द बेस्ट। और हाँ, आपके लिए लिखा है क्या sir, believe in yourself, everything is possible. Believe in yourself, everything is possible. Sir लगा दो अपना परदम। All the best guys, love you lot, take care, bye bye.